आज मैं आप सबके साथ Bakery Style Perfect Doughnuts की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बच्चे हों या बड़े, सबको ही doughnuts पसंद होते हैं। doughnuts बनाने की ऐसी कौन सी टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जिनको फॉलो करके आप लोग Perfect doughnuts घर में बना सकते हैं और इसकी डो परफेक्ट बना सकते हैं। इस वीडियो में आप सबके साथ डिटेल में मैं सब कुछ बताने वाली हूँ, तो वीडियो को आप लोगों ने अभी से लाइक कर देना ही, कॉपी पेंसिल निकाल लीजिए सब कुछ नोट डाउन करने के लिए। रेसिपी को स्टार्ट करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पर। तो doughnuts बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक पाव के करीब मैदा लिया है और कप में मेजर करें तो ये दो कप के करीब मैदा है। अब मैदे में हम लोगों ने वन टीस्पून ईस्ट शामिल करनी है जो खमीर वगैरह के लिए इस्तेमाल होती है। और अब इसमें हम लोगों ने थ्री टेबल स्पून पिसी हुई चीनी शामिल करनी है और ये घर की पिसी हुई चीनी है। वन टेबल स्पून इसमें हम लोगों ने मिल्क पाउडर शामिल करना है। इसको चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मिल्क पाउडर ऐड करने से जो doughnuts हैं वो बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनते हैं। बस ये ड्राई इंग्रेडिएंट को हम लोगों ने अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम लोगों ने एक अदद अंडे को फेंटना है और इसमें आधा अंडा शामिल कर देना है। पूरा अंडा हम लोगों ने इसमें शामिल नहीं करना है, आधा अंडा ही हमने इसमें शामिल करना है। साथ ही इसमें हम लोगों ने भर के वन टेबल स्पून बटर शामिल करना है। बटर की जगह आप लोग ऑयल और घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें हम लोगों ने आधा कप दूध शामिल करना है और दूध हमने थोड़ा थोड़ा करके ही शामिल करना है और दूध से ही हम लोगों ने इसको गूंदना है। आप इसको पानी से भी अच्छे से गूंद सकते हैं, लेकिन इसको दूध से अगर आप लोग गूंदते हैं तो जो महंगी महंगी बड़ी बड़ी बेकरियों का टेस्ट होता है ना, वही डोनट का इसमें टेस्ट आने वाला है। मिल्की मिल्की सा बहुत ही मज़ेदार सा टेस्ट होता है अगर आप लोग इसको दूध से गूंदते हैं। आधा कप दूध में बहुत ही अच्छे से मैदा गूंद चुका है। अगर आप लोगों को थोड़ा सा और दूध की ज़रूरत हो तो आप लोग ऐड कर सकते हैं। अच्छा, इसकी डो जो है हम लोगों ने थोड़ी सी स्टिकी स्टिकी सी ही बनानी है, ज़्यादा स्मूथली और बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं बनानी। जैसे ही डो अच्छे से गुंज जाती है तो फिर आप लोगों ने इसको कवर लगा के अच्छे से राइस करना है डो को तकरीबन एक से दो घंटे के लिए। आजकल गर्मियां हैं तो इसमें एक घंटे में ज़बरदस्ती डो राइज हो जाएगी, लेकिन अगर आप लोग सर्दियों में इसको बनाते हैं तो फिर आपको दो से तीन घंटे भी लग सकते हैं। आप लोगों ने किसी भी गर्म जगह पे इस डो को रख देना है। किचन कैबिनेट में रख दीजिए तो बहुत अच्छे से इन्हें डो राइज हो जाएगी। और अब मैं आप सबके साथ दो घंटे बाद का रिजल्ट शेयर कर रही हूँ, चेक कर सकते हैं डो बहुत अच्छे तरीके से राइज हो चुकी है, अपने साइज से डबल ट्रिपल हो चुकी है। बहुत ज़बरदस्त इसमें जाल भी बन रहा है। अब जितनी भी इसमें एयर है ये हम लोगों ने सारी निकाल दी है, तो हाथों को आप लोगों ने ऑयल से ग्रीस कर लेना है। इस तरह से आप लोगों ने पंच करना है और जितनी भी इसमें एयर है वो सारी रिमूव कर देनी है। एक से दो मिनट आप लोगों ने इसको अच्छे से स्मूथ कर लेना है। और अब मैं आप सबके साथ Bakery Style डोनट की शेप देने का तरीका बता रही हूँ। तो सबसे पहले आप लोगों ने अब डोनट में से छोटा सा पेड़ा निकाल लेना है और पेड़ा निकाल के आप लोगों ने इसको स्मूथ सी बॉल बना लेनी है इस तरह से। अब एक प्लेट पे आप लोगों ने थोड़ा सा मैदा डस्ट कर लेना है। हम लोगों को कोई बटर पेपर की ज़रूरत नहीं है। मैदा डस्ट करने के बाद आप लोगों ने ये पेड़ा इस पर रख देना है और पेड़ा रखने के बाद आप लोगों ने कुछ इस तरह से इसको फ्लैट कर लेना है हाथों से।
एक एक करके आप लोगों ने पेड़ा बनाना है और इसको इस तरह से फ्लैट करते हुए आप लोगों ने प्लेट पे रख देना है। अब पेड़े बनाने के बाद भी आप लोगों ने इसको दोबारा से राइस करना है पंद्रह से बीस मिनट के लिए।
है।
तो मैं यहाँ पर रुमाल इसके ऊपर ढक रही हूँ। आप लोग कोई भी पेपर वगैरह से भी इसको कवर कर सकते हैं या क्लीन रैप से, ताकि ऊपर से ड्राई ना हो जाए। अब पंद्रह से बीस मिनट बाद आप लोगों ने रुमाल हटा देना है और ये चेक कर सकते हैं ये पेड़े अपने साइज़ से डबल हो चुके हैं।
हो जाए।
इस तरह से जब ये राइज हो जाएंगे तो आप लोगों ने अब इसको डोनट की शेप देनी है।
देनी है।
doughnuts को शेप देने के लिए मार्केट में डोनट कटर ईजीली मिलते हैं, लेकिन अगर आप लोगों के पास भी डोनट कटर ना हो तो ये तरीका बहुत ही आसान सा है कि आप लोगों ने कोई भी नोज़ल ले लेना है या फिर आप लोग बोतल का कैप भी ले सकते हैं। उसको आप लोगों ने मैदे में अच्छे से कोट करना है। इस तरह से आप लोगों ने सर्कल कट कर लेने हैं। जो एक्स्ट्रा डो बची हुई है आप लोगों ने इसको निकाल लेना है, लेकिन मैदे में कोट करके ही आप लोगों ने इसको सेंटर में से कट करना है, तो ये डो के साथ चिपकेगा नहीं कटर।
है।
इस तरह से आप लोग ना बहुत ही अच्छे तरीके से डोनट को शेप दे सकते हैं। तमाम doughnuts को आप लोगों ने ऐसे ही शेप दे देनी है और शेप देने के बाद अब इनको फ्राई करते हैं। तो कढ़ाई में हम लोगों ने हस्ब ज़रूरत ऑयल शामिल कर लेना है और ऑयल को हम लोगों ने हल्का सा गर्म करना है। तेज़ गरम बिल्कुल भी नहीं करना, हल्का गरम करेंगे। ये चेक कर सकती हैं जब मैं डोनट इसमें ऐड कर रही हूँ तो बिल्कुल हल्के हल्के से इसमें बबल्स बन रहे हैं। अगर आप लोग इसको तेज़ गरम ऑयल में ऐड करते हैं तो ये ऊपर से तो जल्दी से कुक हो जाएंगे, लेकिन अंदर से कच्चे रह सकते हैं। और doughnuts को हमेशा स्लो फ्लेम पे ही पकाया जाता है और बाद में आप लोग इसको मीडियम ऑयल पे भी फ्राई कर सकते हैं। तो बिल्कुल स्लो फ्लेम पे हम लोग इसको पाँच मिनट के लिए अच्छे से एक साइड से कुक करना है।
हैं।
जैसे ये एक साइड से अच्छे से फ्राई हो जाते हैं तो फिर आप लोगों ने चॉप स्टिक की मदद से इसकी साइड चेंज कर देनी है। ये बहुत ही आसान तरीका है doughnuts की साइड चेंज करने का।
का।
फ्राई करने की टोटल टाइमिंग इसकी टेन से ट्वेल्व मिनट से दस से बारह मिनट में बहुत ही ज़बरदस्त से doughnuts फ्राई हो जाते हैं और अंदर तक गल जाते हैं। बस फ्लेम आप लोगों ने तेज़ बिल्कुल भी नहीं करनी, स्टार्टिंग में स्लो रखेंगे और बाद में आप लोगों ने मीडियम कर। और ये चेक कर सकते हैं doughnuts बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, गोल्डन ब्राउन इस पर कलर आ चुका है।
कर देनी है।
तो अब इसको हम लोगों ने चॉप स्टिक की मदद से ही निकाल लेना है। और ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त से डोनट सॉफ्ट सॉफ्ट से फ्लफ़ी फ्लफ़ी doughnuts रेडी हुए हुए हैं।
और
ये चेक कीजिए, जब मैं इसको प्रेस कर रही हूँ तो ये बाउंस होकर दोबारा अपनी शेप में आ रही हैं। और इस तरह से ही अगर आप लोग उसको फर्स्ट टाइम भी बनाते हैं तो आप लोगों की भी Perfect doughnuts बनेंगे। और अब मैं इन doughnuts को Chocolate गनाश में अच्छे से डिप करूंगी।
और
Chocolate गनाश की रेसिपी मैं आप सबके साथ पहले ही शेयर कर चुकी हूँ अपने चैनल पे, अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर भी मैं आपको बता देती हूँ कि Chocolate गनाश बनाने के लिए मैंने यहाँ पे हंड्रेड ग्राम व्हिपिंग क्रीम ली थी और हंड्रेड ग्राम Chocolate ली थी, जिसको मैंने अच्छे से स्लो फ्लेम पे अच्छे से मेल्ट कर लिया। बाकी आप लोग Chocolate गनाश की रेसिपी मेरे चैनल पे चेक कर लीजिए। Chocolate गनाश में आप लोगों ने doughnuts को अच्छे से डिप करना है कि ताकि जो खाए उसको मज़ा आ जाए। बच्चे खाएं या बड़े खाएं तो एक डोनट खा के ही उसको ऐसा मज़ा आ जाने वाला है कि बस।
वो दूसरा डोनट भी ना फ़ौरन ही बोल देगा, यार मुझे दूसरा डोनट भी दे दो। doughnuts को आप लोग अपने हिसाब से डेकोरेट कर सकते हैं, जिससे चाहें चाहे क्रीम से कर दीजिए या फिर आप लोग Chocolate चिप से भी इसको कर सकते हैं। मैं यहाँ पे कलरफुल स्प्रिंकल से इसको डेकोरेट कर ज़्यादातर बेकरीज़ में हम लोगों को इस तरह के doughnuts ही मिलते हैं।
रही हूँ।
डिज़ाइनिंग आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हैं। अगर डिज़ाइन वाली भी चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट्स में बता दिएगा, वो भी मैं आप सबके साथ शेयर कर दूँ।
दूँगी।
doughnuts के डिफरेंट फ्लेवर्स भी मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आई हो। और यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं और चैनल पे न्यू है तो Subscribe भी कर लीजिए। अपने फ्रेंड्स फैमिलीज़ के व्हाट्सअप ग्रुप में भी आप लोगों ने मेरी रेसिपी को शेयर कर देना है ताकि वो सब भी ये रेसिपी बना सकें। तो नेक्स्ट रेसिपी या वीडियो में मिलते हैं।
सकें।
दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।